Welcome back to our class. आज की हमारी क्लास का टॉप जो क्लास है हमारी वो है हिंदी की क्लास और हिंदी में आज हम पढ़ेंगे उपसर्ग और प्रत्यय। तो उपसर्ग और प्रत्यय से बहुत इजी क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में। सिंपल सा आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा, अपमान में कौन सा उपसर्ग है। तो आपको इस अगर उपसर्ग की बात की जाए तो आपको तोड़ना होता है, जो पहले का शब्द होगा वो आपका उपसर्ग होता है और बाद वाला आपका प्रत्यय होता है। वो अभी मैं आपको पूरी लिस्ट दिखाऊंगी तो किस तरीके से आपको करना है। बट अगर क्वेश्चन इन केस थोड़ा सा लेवल बढ़ के आए तो उसमें भी क्या क्वेश्चन आ सकता है वो भी मैं आपको इसमें सब कुछ बताऊंगी। तो सबसे पहला है उपसर्ग। तो उपसर्ग को अगर हम इसका संधि विच्छेद करें, इसको ब्रेक करें तो उप प्लस सर्ग में ये टूटेगा। उप का मतलब होता है समीप और सर्ग का मतलब होता है सृष्टि करना या रचना करना। तो वे शब्द जो किसी शब्द के समीप आकर या उसके प्रारंभ में जुड़कर शुरू में लगते हैं, यानी उपसर्ग कहाँ लगते हैं, शुरू में लगते हैं, प्रारंभ में जुड़कर उसके अर्थ को बदल देते हैं। कई बार ये उसके अर्थ को बिल्कुल उल्टा भी कर देते हैं, अपोजिट बना देते हैं, या फिर उसके अर्थ को और अधिक उसको प्रबल बनाते हैं। अब देखिए, जैसे यहाँ पे मैंने एक शब्द लिखा है अभि प्लस मान। अभिमान एक शब्द है, तो अगर इसमें बोला जाए कौन सा उपसर्ग है तो इसे हमें ब्रेक करना है, अभि प्लस मान, तो इसमें उपसर्ग कौन सा हो गया, अभि। प्रचार की अगर बात की जाए, प्रचार शब्द में कौन सा उपसर्ग है तो इसे तोड़ा जाएगा प्र प्लस चार, तो इसमें उपसर्ग कौन सा हो गया, प्र। अब जो हिंदी में जो उपसर्ग यूज़ किए जाते हैं ये तीन प्रकार के उपसर्ग लिए किए जाते हैं। एक जो संस्कृत भाषा से लिए हैं संस्कृत के, और एक जो हिंदी के अपने उपसर्ग हैं, और तीसरी विदेशी भाषाओं के उपसर्ग। तो संस्कृत भाषा से बाईस उपसर्ग लिए गए हैं, हिंदी के अपने दस हैं, और विदेशी जो उपसर्ग हैं वो है आपके बारह। अब यहाँ पे आप देखिए एक लिस्ट है आपके पास, देखिए प्रबल हो गया, प्रताप हो गया, प्रक्रिया, प्रलाप, इन सब में पूछा जाएगा कौन सा उपसर्ग है, तो इनमें उपसर्ग है प्र। ये प्र से बनने वाले सारे उपसर्ग है। और ये प्र कौन से भाषा का उपसर्ग है, संस्कृत का। फिर अगर पराजय की बात की जाए, पराभव, पराक्रम, इसमें हो गया आपका परा। फिर आ गया अपमान, अपयश, ये सारे अप से बने हैं। बाकी यहाँ पे पूरी लिस्ट है आपके पास, जैसे निर से हो गया, निर से आपका निर्णय हो गया, निरपराध हो गया, निर्जन हो गया। आप जैसे निर्जन देखेंगे तो निर का अगर निर्जन का हम अगर संधि विच्छेद करें तो ये होगा निर, निधन, निर धन जन, तो इसमें जो आपका उपसर्ग है वो कौन सा हो गया, निर। इसी तरीके से एक बार आप इसकी रीडिंग कर सकते हैं। इजी सा टॉपिक है, बट आपको पता होना चाहिए, एटलीस्ट जो इंग्लिश मीडियम के होते हैं उन्हें बिल्कुल भी नहीं पता होता है उपसर्ग और प्रत्यय क्या चीज़ है। तो उपसर्ग शुरू में लगता है और प्रत्यय आपका बाद में लगता है। तो ये सारे हो गए आपकी लिस्ट देख सकते हैं। हिंदी के उपसर्ग हो गया कुछ, जैसे आ, अन, आके अछूता हो गया। अब अनमोल में कौन सा हो जाएगा? अन प्लस मोल। अनपढ़ में कौन सा हो जाएगा? अन प्लस पढ़िए। वस्तु जो शब्द दिया है उसके जो भाव है उसको बिल्कुल उल्टा कर दे रहे हैं, उसका अपोजिट बना दे रहे हैं उसे। का या कु, इसका मतलब बुराई और नीचता से होता है। कुचाल, कुठोर, कपूत, ये सब बुरे से होते हैं। पूत मतलब पुत्र और कपूत मतलब बुरा पुत्र। फिर यहाँ पे विदेशी शब्दों से विदेश विदेशज जो उपसर्ग होते हैं जो कि लिए जाते हैं फारसी और अरबी से, जैसे हो गया कम, कमजोर में कौन सा उपसर्ग हो गया? कम। कमसीन में हो गया कम। इसी तरीके से आप देखोगे खुशबू, खुशबू में आपको खुश दिखा गया, बू होती है। अब देखो अगर आपके पास खुशबू शब्द आ गया और आपको पूछा गया इसमें कौन सा उपसर्ग है, तो आपको खुश खू नहीं करना उसमें उस उपसर्ग, आपको पता होना चाहिए जो मूल शब्द है वो बू है, जिसका अर्थ गंध से होता है, और इसके आगे लग गया खुश, खुश का मतलब अच्छा या उत्तम, तो खुश क्या हो गया? एक उपसर्ग हो गया खुशबू। जैसे हो गया खुशहाल हो गया, खुशखबरी हो गया। अब आप यहाँ पे देख सकते हो ब, ब नाम, नाम एक अपना मूल शब्द है, उसके आगे उपसर्ग क्या लगा है? ब। इसी तरीके से बदतमीज वगैरह हो गया, जिसमें बदतमीज में कौन सा लगी शब्द है उपसर्ग? बद हो गया। एक बार आप इनकी रीडिंग कर सकते हैं, बाकी और भी यहाँ पे सारे उपसर्गों की लिस्ट दी हुई है। अब आता है प्रत्यय। तो जैसे मैंने उपसर्ग में बताया कि उपसर्ग कहाँ लगते हैं? शब्द के शुरू में, जबकि प्रत्यय लगते हैं शब्द के अंत में या फिर बाद में। शब्दों के अंत में जुड़कर अर्थ में परिवर्तन लाए वो क्या होता है? प्रत्यय। अब प्रत्यय आपके तीन प्रकार के होते हैं। एक होता है स्त्री प्रत्यय। क्वेश्चन जैसे ए आर ओ मेंस का एक क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा प्रत्यय है जो कि उसको स्त्रीलिंग में परिवर्तित कर देगा। अगर क्वेश्चन थोड़ा सा हाई लेवल का बन के आएगा तो वो इस तरीके से आएगा। तो स्त्री प्रत्यय की लिस्ट हो गई है ये। ई प्रत्यय लगा के हम किसी भी शब्द को उसको स्त्रीलिंग में परिवर्तित कर सकते हैं। जैसे है घोड़ा, इसका अगर मैं स्त्रीलिंग बनाना चाहूँ तो वो होगा घोड़ी। तो घोड़ी में कौन सा प्रत्यय है? ई। इसे तोड़े जाएगा ई। जो लास्ट में आपका आता है वो आता है, वो हो गया आपका प्रत्यय। जैसे काका हो गया या चाचा हो गया, तो इसका स्त्रीलिंग क्या होगा? काकी। काकी में कौन सा प्रत्यय हो गया आपका? ई प्रत्यय, बड़ा ई। तो ई प्रत्यय से क्या बनती है हमारी? स्त्रीलिंग बनता है। फिर दूसरा हो गया आपका इन प्रत्यय। इन प्रत्यय भी आपका स्त्रीलिंग में चेंज करता है। जैसे अगर बाघ हो गया, बाघ का स्त्रीलिंग होगा बाघिन, तो इसमें क्या है? ई ये छोटा है तो इन, इन प्रत्यय से भी आपका स्त्रीलिंग बनता है। यहाँ पे हो गया आ, बढ़िया। जैसे अगर मैं बोलूँ प्रियतम, प्रियतम का अगर मैं स्त्रीलिंग करूं तो प्रियतमा, तो कौन सा बन रहा है, आ प्रत्यय से स्त्रीलिंग इसका हो जाएगा। आइन हो गया, ये हो गया आपका आइन। तो यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत सारे आपको दिख रहे हैं। बाबू हो गया, जैसे तो बाबू का स्त्रीलिंग लगाएंगे तो बाबू आइन हो जाएगा, आइन प्रत्यय से आपका स्त्रीलिंग बन रहा है। इका, धावक हो गया, धावक का अगर मैं स्त्रीलिंग बनाऊं तो हो जाएगा धाविका। तो ये इससे एक और चीज़ पता चल रही है कि धाविका में कौन सा प्रत्यय है, इका प्रत्यय। और साथ में ये पता चल रहा है कि इका प्रत्यय लगा के हम किसी भी शब्द को उसके स्त्रीलिंग में भी परिवर्तित कर सकते हैं। ये हो गया वती या फिर मती प्रत्यय लगा के, जैसे आयुष्मान होता है तो हम आयुष्मान वती बोलते हैं, मती बोलते हैं, इस तरीके से इनके स्त्रीलिंग बन सकते हैं। बुद्धिमान का बुद्धिमती, आयुष्मती, ये हो जाएगा बुद्धिमती, आयुष्मती हो जाएगा। तो ये उसके स्त्रीलिंग बनाने में सहायता करते हैं। कौन सा, वती या मती। इया हो गया, तो यहाँ देख रहे हो आप, बुढ़िया देख सकते हो, बूढ़ा का बुढ़िया, तो इया प्रत्यय, ये सारे आपके स्त्रीलिंग प्रत्यय हैं। अब आता है कृत प्रत्यय। अब यहाँ पे भी जो एक क्वेश्चन बनता है, जो थोड़ा सा लेवल अगर बढ़ के बनेगा, कृत प्रत्यय। पहले कृत प्रत्यय कहाँ लगता है, किसके साथ जुड़ता है, तो ये हमेशा जुड़ता है धातु के साथ। अब धातु क्या होती है, धातु होती है हमारी क्रिया, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं वर्ब, यानी कि कृत प्रत्यय हमेशा जुड़ेगा क्रिया के साथ या फिर धातु के साथ। तो एक क्वेश्चन ये बन गया आपका कि कृत प्रत्यय किसके साथ जुड़ता है, धातु के साथ। और अगर ये किसी क्रिया के साथ जुड़ा, क्रिया प्लस प्रत्यय, ये शब्द जुड़ा, उसके बाद जो ये नया शब्द बनाते हैं उसे बोलते हैं कृदंत। ये ध्यान रखना है कि कृत प्रत्यय किसी धातु के साथ जुड़कर क्या बनाते हैं, कृदंत बनाते हैं। अब ये कृदंत भी अलग-अलग प्रकार के होते हैं। जब ये नए शब्द बनते हैं, कर्तृवाच्य, कर्मवाच्य, करणवाच्य, भाषा, भाववाचक या फिर क्रियावाचक। कर्तृवाच्य से संबंध होता है कर्ता, कर्ता से। अभी मैं आपको बताती हूँ, कर्ता यानी कि सब्जेक्ट, जो काम को करने वाला है। अब अगर कर्तृवाच्य को हम देखें तो यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे कृतवाच्य वाचक लिखा है, इसे कर्तृवाचक भी बोलते हैं। तो कर्तृवाचक का मतलब है कि जब कोई प्रत्यय, कोई कृत प्रत्यय किसी धातु के साथ लगा, धातु प्लस कृत प्रत्यय और सॉरी धातु प्लस कृत प्रत्यय, और उसने बनाया कर्तृवाचक कृदंत। कर्तृवाचक मतलब वो बनाएगा आपका सब्जेक्ट या फिर कर्ता। यहाँ पे एक धातु है चला, जो कि धातु है, क्रिया है, उसमें लगा अक प्रत्यय, तो ये कौन सा प्रत्यय हो गया? आपने ये देखना, अगर कोई भी प्रत्यय किसी क्रिया के साथ लग रहा है, धातु के साथ लग रहा है, तो वो हमेशा कौन सा प्रत्यय होगा? वो होगा आपका कृत प्रत्यय। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। अगर क्वेश्चन आया कि धातु के साथ लगने वाले प्रत्यय क्या कहलाते हैं, वो कहलाते हैं कृत प्रत्यय। अब देखिए यहाँ पे अगर चला शब्द में मैंने अक प्रत्यय लगा दिया तो ये बन गया चालक। अब क्वेश्चन एक और बन सकता है, चालक में कौन सा प्रत्यय है? अक प्रत्यय है। जैसे अगर घात शब्द है, घात एक धातु है, क्रिया है, घात में मैंने अक प्रत्यय लगा दिया तो वो बन गया घातक शब्द। और घातक होता है सब्जेक्ट, यानी कि कार्य को करने वाला, कर्ता होता है। सेम हो गया भूल, भूल एक क्रिया है, इसमें लगा कक्कड़ प्रत्यय तो ये हो गया भुलक्कड़। भुलक्कड़ क्या है आपका? कर्ता, कर्त, कर्तृवाचक कृदंत है। चल एक क्रिया है, इसमें लगा आओ प्रत्यय तो ये हो गया चलाओ। चलाओ भी आपका क्या हो गया? कर्तृवाचक कृदंत। सेम, सेम यहाँ पे अगर मैंने देखा तैर, तैरना आपकी धातु है, इसमें लगा आक प्रत्यय तो ये हो जाएगा तैराक, और तैराक क्या हो गया? कर्ता हो गया। इसी तरीके से आप हार देख सकते हो, तो यहाँ पे देख सकते हो या रख देख सकते हो, तो रख आपकी क्रिया है, उसमें हार प्रत्यय लगा तो ये राखनहार एक शब्द बन गया है जो कि आपका कर्ता है। अब दूसरा हो गया आपका कर्मवाचक प्रत्यय, यानी कि जब अगर किसी क्रिया के साथ कोई प्रत्यय लगा तो उसने कैसा शब्द बनाया? कर्म शब्द। कर्म मतलब होता है आपका ऑब्जेक्ट, जिस पे काम का प्रभाव पड़ता है। कर्म मतलब जिस पे काम का प्रभाव पड़ता है, और कर्ता वो होता है जो काम करता है। अब देखिए खेल एक धातु है, उसमें कौन सा प्रत्यय लगाया मैंने? औना प्रत्यय लगा और बना खिलौना। खिलौना क्या है आपका? कर्म हो गया है। सेम अगर आपने ओढ़ एक धातु है, ओढ़ में प्रत्यय लगाया, नी प्रत्यय लगाया और बना ओढ़नी। इसके साथ साथ आपको ये भी पता चल रहा है कि दाना में कौन सा प्रत्यय हो गया? ना प्रत्यय। ओढ़नी में कौन सा प्रत्यय हो गया? नी प्रत्यय। ओढ़नी क्या है आपका? कर्मवाचक कृदंत। तीन चीजें आपको यहाँ से पता चल गई है। फिर आता है करणवा-, करणवाचक प्रत्यय। करणवाचक वो होता है जिसके द्वारा क्रिया की जाती है, जिसके द्वारा, करण से या फिर द्वारा, ये एक होता भी है, कर्ता ने कर्म, कर्म को करण से, करण से मतलब जिसके द्वारा क्रिया की जाएगी, अर्थात कि जब जो प्रत्यय किसी धातु के साथ लगे, धातु प्लस प्रत्यय, तो वो ऐसा शब्द बताएंगे जिसे करणवाचक बोलेंगे। ऐसा यहाँ पे प्रत्यय नहीं है, ये कृदंत होगा।
ऐसा शब्द बनाएंगे जो कि क्रिया करने में मदद करता है, जिसकी सहायता से क्रिया की जाती है। अब देखिए बेलन, बेल, बेल एक धातु है, इसमें अन प्रत्यय लगाया और बेलन, बेलन की सहायता से क्या होगा, क्रिया की जाएगी। सेम यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत सारी लिस्ट है। गागर हो गया, ई प्रत्यय है, गगरी। तो आपको तीन चीज़ें ध्यान रखनी, एक तो बेलन में कौन सा प्रत्यय है, बेलन कौन सा कृदंत है और करणवाचक कृदंत कब बनता है। ये बनता है जब धातु में कोई प्रत्यय लगता है तो करणवाचक कृदंत बनता है। फिर आ गया आपका भाववाचक प्रत्यय। जब धातु में कोई क्रिया लगती है और भाववाचक संज्ञा का निर्माण होता है। अब भाववाचक प्रत्यय है जब धातु में कोई प्रत्यय लगा और वो चेंज हो गई भाववाचक संज्ञा में, यानी एब्स्ट्रैक्ट नाउन में चेंज हो गई। अब देखिए पुकार एक शब्द है, उसमें प्रत्यय लगा, आ, पुकार धातु का जो कृदंत होगा वो सेम वही पुकार ही होगा। तो इसमें जो प्रत्यय लगाया है वो आ लगा है, इसलिए इसमें कोई चेंज नहीं हुआ है। बैठ में अगर लगाएं तो बैठक हो गया है। इस तरीके से यहाँ पे अलग अलग लिस्ट दी हुई है। चाल, चाल या फिर चल का हो गया, अन प्रत्यय लगा चलन, ये सारी आपकी भाववाचक संज्ञाएं हैं। अब एक तो हो गया था आपका आ, कृत प्रत्यय। कृत प्रत्यय में आपने देखा कि वो किसके साथ लग रहे थे, धातु के साथ, यानी क्रिया के साथ। तो एक क्वेश्चन आपको फिर से बताऊंगी कि क्या ध्यान रखना है, कृत प्रत्यय लगते हैं आपके क्रिया के साथ। अब दूसरे होते हैं आपके तद्धित प्रत्यय। ये क्या होते हैं, क्रिया के अलावा जो भी चीज़ें बच गई, यानी कि वर्ब के अलावा क्या बचा, नाउन, प्रोनाउन, एडजेक्टिव वगैरह अलग अलग जो चीज़ें बची, या हिंदी में बोलेंगे संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, जो चीज़ें बच गई हैं उनके साथ जो प्रत्यय लगेगा वो होगा आपका तद्धित प्रत्यय। ये चीज़ें आपको समझ में आ गई। कृत प्रत्यय आपका लगा था केवल धातु के साथ, और धातु के अलावा जो चीज़ें बच जाती हैं उनमें जो प्रत्यय लगता है वो होता है तद्धित प्रत्यय। और जैसे वो बना रहा था वैसे यहाँ पे क्या बनता है, वहाँ पे बनता है कृदंत और यहाँ पे बनता है तद्धितांत। तो दो चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है, कृदंत और तद्धितांत। कृदंत बनता है आपका कृत प्रत्यय से और तद्धित प्रत्यय से बनता है आपका तद्धितांत। अब ये तद्धितांत भी अलग अलग टाइप का होता है, जैसे आप देख रहे हो कर्तृवाचक, भाववाचक, गुणवाचक, अपत्यवाचक, उनवाचक और स्त्रीवाचक। तो इनको वन बाय वन देखते हैं हम, इनके मतलब क्या क्या है।
अब जैसे कर, कृतवाचक या कर्तृवाचक भी बोलते हैं इसे। कर्तृवाचक क्या होगा, जैसे ऊपर हो रहा था कि जो क्या बनाएंगे आपका, कर्ता बनाएंगे, काम को करने वाले को बनाएंगे। तो जो शब्द हुआ उसमें लगेगा प्रत्यय और बनेगा लास्ट में क्या, कर्ता बनेगा। जैसे लोहा शब्द है, मूल शब्द है, देखिए यहाँ पे उस टाइम ऊपर आपको सारी वर्ब्स दिख रही थी, धातुएं दिख रही थी, यहाँ पे आपको या तो संज्ञा दिखेगा या सर्वनाम दिखेगा या फिर विशेषण दिखेगा। अब लोहा होता है संज्ञा यानी नाउन होता है, लोहा में आर प्रत्यय लगा बना लुहार, गांव में आर प्रत्यय लगा बना गंवार, ये सारे आपके कर्ता बन रहे हैं। माल शब्द है, माल में दार शब्द, दार लगा, मालदार बन गया है। अब है भाववाचक प्रत्यय। भाववाचक प्रत्यय वैसे जो संज्ञा और सर्वनाम और विशेषण के साथ जुड़ेंगे और क्या बनाएंगे, भाववाचक संज्ञा बनाएंगे। तो जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो मतांतर, यहाँ पे अगर मैं मतांतर में आपको पूछूं कि कौन सा प्रत्यय है तो तर प्रत्यय नहीं बताएंगे, आप इसको तोड़ेंगे तो इसका ये टूटेगा मत प्लस अंतर से, तो आपका कौन सा प्रत्यय आया, अंतर प्रत्यय, अंतर प्रत्यय। इसलिए आप एक बार ये लिस्ट जरूर देखें कि कौन-कौन से प्रत्यय होते हैं और कौन-कौन से उपसर्ग होते हैं। उसके अलावा नहीं होते हैं तो ज़बरदस्ती के नहीं बनाने हैं। भुलावा में क्या होता है, आवा प्रत्यय है आपका, ये आपने देख लिया। बहुतायत में हो गया आयत, बहुत प्लस आयत। गुरुत्व में गुरु प्लस त्व। फिर आगे आपका गुणवाचक प्रत्यय, जो उसके गुण, गुण दोष आदि चीज़ों को दिखाते हैं, मतलब किसी शब्द के साथ जुड़ेगा प्रत्यय और उसको गुण दोष आदि रूपों में चेंज करेगा। जैसे प्यास है, उसमें आ प्रत्यय लगा, प्यासा, भूखा, ठंडा। कृपालु में देखोगे आप तो कृपा प्लस आलू, कृपालु। एक प्रत्यय हो गया प्रमाणिक, प्रमाण प्लस एक प्रमाणिक प्रत्यय हो गया। अब अगर अपत्यवाचक की बात की जाए तो अपत्यवाचक में शब्द क्या चेंज होगा, तो ये चेंज होके बन जाता है, जैसे वंश से रिलेटेड हो जाता है, वंश, स्थान आदि का ये क्या कराते हैं, बोध कराते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हो रघु, और इसमें ये अव प्रत्यय है, इसमें लगा अव, तो ये एक राघव, ये सारे वंश चल रहे हैं, मानव दानव ये वंश हो गए हैं। जैसे स्थान से देखी जाए, ये सारे आपको वंश, स्थान, माता पिता, इनके जो वो चल रहे होते हैं वंश, उसमें चेंज कर देते हैं। अपत्यवाचक आपके जो तदांती बनते हैं, तदितांत बनते हैं। उसके बाद है उनवाचक। उनवाचक होता है आपका, उनवाचक में लघुता, प्रियता, हीनता, इस तरीके की चीजें आपको देखने को मिलेगी।
अब अगर यहाँ पे आपके जैसे ईया, ओला, इस तरीके के आपको ओली, ये सारे आपके क्या हो जाते हैं, उनवाचक प्रत्यय हो जाते हैं। तो ये सारे आपने देख लिए। ऊपर स्त्रीवाचक मैंने आपको शुरू में भी बता दिया था अलग से, वो अलग, वो स्त्रीवाचक आपका हो चुका है। तो ये सारे आपके उपसर्ग और प्रत्यय की लिस्ट विद लिस्ट और उसमें जो जो चीज़ें समझने की है वो मैंने आपको सारा बता दिया है। बाकी इतना कुछ नहीं है। लास्ट ईयर भी एक छोटा सा क्वेश्चन आया है कि इसमें प्रत्यय या फिर उपसर्ग, एक क्वेश्चन आया था, बताइए। लेकिन ज़रूरी नहीं है कि हर साल पेपर का लेवल एक जैसा हो, कभी पेपर टफ भी आ सकता है। तो आपको हर तरीके के क्वेश्चन अपने दिमाग में लेते हुए चलना है। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। अब हम मिलेंगे किसी अगले टॉपिक के में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपनी तैयारी अच्छे से करते रहिए।